ओमिक्रोन ने भारत में दस्तक दे दी है देश में दो लोग ओमिक्रोन से संक्रमित पाए गए गए चिंता की बात यह है कि जिस डेल्टा वेरियंट ने दूसी लहर में हजारों लोगों की जान ली थी ये वाइरस उससे भी कई जादा गुना खतरनाक है जिसका डर था वही हुआ कोरोना का सबसे घातक वेरियंट ओमिक्रोन 7,589 किलोमेटर की दूरी तैकर भारत पहुँच गया 24 घंटे के अंदर हमारे देश में दो ओमिक्रोन वेरियंट के केस हमारे इस नेटवर्क के द्वारा डिटेक्ट किये गए करनाटका में उसमें से एक केस 66 साल के एक मेल है दूसरा केस 46 साल के एक मेल है करनाटक सरकार के मताबिक ओमिक्रोन से संक्र में 66 साल का विदेशी नागरे 20 नवंबर को बैंगलूरू आया था और 27 नवंबर को दुबई लोड़ चुका है 24 लोग उसके सीधे संपर्क में आये थे और 240 सेकेंडरी कॉन्टाक्स थे सभी का कोरोना टेस्ट नेगिटव आया है लिकिन चिंता बैंगलूरू मेही मिले दूसरे मरीज को लेकर है जो 46 साल का स्थानी डॉक्टर है और उसकी कोई ट्रावल हिस्ट्री नहीं है ये शक्स 22 नवंबर को ओमिक्रोन पॉजिटिव पाया गया था इसके 13 प्राइमरी कॉन्टाक्स में से 3 और 205 सेकेंडरी कॉन्टाक्स में से 2 लोग पॉजिटिव पाये गये हैं बेंगलूरू में ओमिक्रोन के मरीज मिलने के बाद केंद्री स्वास्तमंत्री मंसुक मांडविया ने कनाटा के मुख्यमंत्री बासवराज बॉम्बई से बात की है बताया जा रहा है कि इस बातचीत में सीम ने कनाटा के हेल्थ वरकर्स को वैक्सीन की बूस्टर डोस देने का प्रस्ताव रखा है ओमिक्रोन को लेकर सिर्फ बेंगलूरू ही नहीं दूसरे राज्यों में भी चिंता बढ़ गई है हैदरबाद में ब्रिटन से आई महिला कोरोना संक्रमित पाई गई है 35 साल के इस महिला के जीनोम सीक्वेंसिंग रिपोर्ट का इंतजार है दिल्ली में गुरुवार को एरपोर्ट पर 6 या 3 कोरोना संक्रमित मिले इनमें से एक दक्षिर अफ्रीका से आया है हलाकि इसकी अभी जीनोम सीक्वेंसिंग रिपोर्ट नहीं आई है गुजरात के जामनगर में भी जिंबाववे से लोटे 72 साल के बुजूर की कोरोना रपोर्ट पॉस्टिव आई है इनके सैंपल को जीनोम सीक्वेंसिंग के लिए भीजा गया है ओमिक्रोन के खत्रे को देखते हुए पाबंदियों कर नया दोर शुरू हो गया है दादरा नगर हवेली और दमन दीव में 31 दिसम्बर तक नाइट कर्क्यू लगा दिया गया है दिली में मेट्रो जैसी सावजनेक जगहों पर टीके की दोनों डोस नहीं लगी होने पर यात्रा में पाबंदी के तयारी है दिली सरकार इस बारे में प्रस्ताव तयार कर रही है हाला कि केंदर सरकार कह रही है कि अभी डरने के जरूरत नहीं लेकिन कोविट प्रोटोकॉल्स का पालन कडाई से करना होगा यह फुल्ली वाक्सिनेटर मुस्ट इंपर्टन बोत डोज गोजीकहशन मप्नाई की तरफ से इस ने जुनोती को जैसे फेस करना है जो सवालों के ज़ड़ के लिए जो काम लबोरटरीस में होना चाहिए उस काम के लिए जो हमारा scientific तंत्र है हमारी laboratories हैं वो भी इसमें जुट गई हैं Omicron के challenge के आने के बाद इस लड़ाई में भै नहीं जिम्मेवारे Not fear, but responsibility is the mantra that we will take forward सवाल तो ये भी है कि अगर डरना नहीं है तो फिर दुनिया के कई देशों ने Omicron variant के बाद lockdown क्यों लगा दिया है अगर इससे खत्रा ज्यादा नहीं है तो फिर आस्ट्रिया, नीदलेंस और स्लोवाकिया जैसे देशों में lockdown क्यों है अगर उन्होंने lockdown लगाया है तो जाहिर है उन्हें खत्रा महसूस हुआ है और भारत को भी चाहिए कि इस खत्रे को नजर अंदाज ना करे लेकि देश में Omicron variant के मरीजों के संख्या अभी तो सिर्फ दो है लेकिन आशंका है कि आने वाले वक्त में ये संख्या तीजी से बढ़ते नजर आएंगे ऐसे में सवाल ये कि अगर हालात कोरोना के दूसरी लहर वाले हुए तो फर क्या होगा क्या हम उससे निपटने के लिए पुरी तरीकिसे त्यार की क्या आपको इन लोगों में कहीं भी को लेकर कोई ढर दिया क्या इस भीड को देखने के बाद कहा जा सकता है कि इस तरह कोरोना फैलने से रोका जा सकता है इसका जवाब है नहीं और ये तब है जब पिछले काई दिनों से हर तरफ कोरोना के नए वेरियंट ओमिक्रोन की चर्चा हो रही है लोगों में भले ही इसको लेकर डर ना हो या इससे पहले वो खत्रा महसूस नहीं कर रहे हो लेकिन सरकार की तरफ से तैयारिया शुरू कर दी गई है पूरी तरह वैक्सिनेटेट नहीं होने वाले यात्रियों पर आटी पीसी आर्टेस जरूरी साथ दिन का होम कॉरिंटीन और साथ दिन की सेल्फ हेल्थ मॉनीटरिंग आनिवारी चीन, न्यूजिलेंड, साथ आफ्रिका, बांगलादेश, ब्राजील, यॉरप, सिंगापूर, यूके, मॉरिशेस, बोच्षवाना से आने वाले यात्रियों के लिए नियम अनिवारी साथ आफ्रिका से एक नया बेरियंट करोना का जिसे का ओमिक्रोन का जा रहा है उसकी वज़े से पूरी दुनिया के अंदर चिंता का विशय बना हुआ है जो भी एफेक्टेट कंट्रीज हैं, उनसे आने वाली फ्लैट्स में सभी लोगों को एयरपोर्ट के पर आटीपी से आटेस सबका किया जा रहा है मुंबाई में तो ओमिक्रोन के खत्रे को देखते हुए बहुत बड़ी तैयारी शुरू हो चुकी है मुंबाई के जम्बो कोविट सेंटर को फिर से आक्टव किया जा रहा है मुझी क्रोन ने जो है वो टेंशन बढ़ा दी है लोगों की वैसे में राजसरकार के तरफ से बीमसी की तरफ से ये कहा गया है कि लोगों को ड़नने की जरूरत नहीं है सारे पढ़ियाप्त जो स्विवधाय हैं वो की गई है जो भी लोग हायरिक्स कंट्री से आएंगे उसको कारंटीन प्रोसेस होके गुजरना होगा गाइडलाइन के इसाब से हम लोग ने ये थाउजन बेड का रिचर्सन कुरूराज जंबो कोविड सेंटर पैसेंजर के फैसिलिटी के लिए बनाया है ये अल्रेडी एक कोविड सेंटर था जहां पर पॉसिटिव पेशन ट्रीट कर रहे थे फुली ऑक्सिजनेटेड है थाउजन बेड हैड है हाई रिस्क देशों से आई यात्रियों को साथ दिन कॉरंटीन में रहना होगा एरपोर्ट पर हाई रिस्क देशों से आई यात्रियों का आटी पीसियार टेस्ट होगा आटी पीसियार टेस्ट रिपोर्ट आने के बाद ही उन्हें जाने दिया जाएगा मुंबई की मेर के मताबिक उन्हें नहीं पता कि नया वाइरस कितना खतरनाक है लेकिन उसके लिए तैयारी हो चुकी है तो ठीके कोरोना के दूसरी लेहर के दौरान ऑक्सिजन की कमी ऐसे हुई कि बहुत लोगों की जान चली गए यूपी में गंगा के किनारे लाशों के अंबार को कोई भूल नहीं सका है ऐसे में आक्सिजन और बेट्स के मूर्चिप और सरकार की तयारी के बारे में भी जरा जाने उत्तर प्रदेश की राजधानी लकनों में भी तयारिया शुरू हो चुकी है एरपोर्ट पर टेस्टिंग बढ़ा दी कई है विदेश से लोटने वाले लोगों के लिए लोग बंदू अस्पताल बे 20 बेट रिजर्व के गए है डॉक्टर्स और दूसरे सपोर्ट स्टाफ की ड्यूटी भी लगा दी कई है हमने एक अभी 20 बेट का यहां बनाया आपको बताया कि वो रास्ता अलग है अभी फिलाल 20 बेट के हम लोग तयार किये हुए है अगर इनके समय कोई केस आता है तो हमने यहां ड्यूटी भी लगा दी है अगर कोई केस आ जाता है तो हम उसको एड्मिट करके इलाज शुरू कर देंगे दिरसल तयारी इसले भी जरूरी है क्योंकि दूसरी लहर में देश भर में क्या हुआ था ये पूरी दुनिया ने देखा था वैसे हालात फिर ना हो इसले तयारिया हो रही है सबसे पहली जरूरत है ऑक्सिजन की क्योंकि कोरोना की दूसरी लहर में ऑक्सिजन की कमी से हजारों लोगों को अपनी जानगवानी पड़ी थी दूसी लहर के दोरान देश भर में रोजाना ऑक्सिजन के रिमान 9000 मीट्रिक टन हो गई थी मई 2021 आते आते ये देश में ऑक्सिजन प्रोडक्शन 9,690 मीट्रिक टन तक पहुँच गया था ओक्टूबर 2021 तक देश में 1199 PSA आक्सिजन प्लांट से प्रोड़क्शन शुरू हो चुका है हर जिल्य में कम से कम एक PSA आक्सिजन प्लांट मوجود है केंदर और राजियो ने मिलकर 4000 नए आक्सिजन प्लांट लगाए है आक्सिजिन के अलावा दूसरी कमी जिसने लोगों की जान ली वो थी अस्पतालों में बैड की मरीजों को सडकों पर रहना पड़ा बैड की कमी से इलाज नहीं मिला जान चली गई लेकिन इस बार तैयारी मस्बूत है मर्च दो हज़ार बीस में जहां आइसलेशन बैट्स की संख्भिया 10,180 थी वहीं जुलाई दो हजार इकीस में ये बढ़ कर 18,21,845 हो चुकी है वही मर्च दो हजार बीस में इस बार तैयारी पुखता नज़रा रही है हलकि अभी तक रहात की खबर ये है कि ओमिक्रॉंट वेरियंट भले ही तेजी से फैलता हो लेकिन इससे खत्रा कम है पर इसे पूरी तरह सच माल लेना ठीक नहीं इससे बचने का सबसे अच्छा उपाय है कि कुरुना नीमो का पालन किया जाए अच्छा उया जाए